हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. तो भाई भारत और चीन के बीच सीमा विवाद कोई नई चीज नहीं है। अब तो हमने देखा है पिछले कुछ चार पांच वर्षों से निरंतर जो है भारत और चीन की सीमा जो है वो अपने आप में एक बहुत ही बड़ा ज्वलंत मुद्दा बनी हुई है। आए दिन आप चीन द्वारा सीमा का कहीं ना कहीं से उल्लंघन होता हुआ आप सुनते होंगे। कई सारी झड़पें हुई हैं अलग-अलग क्षेत्रों में, आपने देखा होगा, चाहे वो गलवान घाटी की बात हो, चाहे वो अरुणाचल प्रदेश की बात हो, चाहे वो डोकलाम वाला क्षेत्र हो जो सिक्किम के पास है। अनेक क्षेत्रों में जो है चीन की हरकतें जो हैं भारत की सीमा पर वो काफी विवादास्पद रही हैं और दोनों देशों के संबंध जो हैं सीमा विवाद के कारण अपने रॉक बॉटम पे, अपने न्यूनतम स्तर की ओर चले गए हैं, इसमें तो कोई संदेह नहीं है। अब इसी प्रक्रिया को जोड़ते हुए, इसी प्रक्रिया में आ, कुछ एक satellite images सामने आई हैं, कुछ उपग्रह से लिए गए चित्र सामने आए हैं जो ये दिखाते हैं कि एक ऐसा इलाका जो भारत क्लेम करता है कि हमारा है लेकिन चाइना के कब्जे में है इस समय, उस पे चाइना जो है वो काफी मेजर कंस्ट्रक्शन कर रहा है, काफी लंबा चौड़ा इस समय कंस्ट्रक्शन कर रहा है और उस कंस्ट्रक्शन के माध्यम से अपनी रक्षा का जो वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको चाइना मजबूत करने में लगा हुआ है। तो ये क्या चित्र है, ये पूरा क्या मामला है, ये कौन सा क्षेत्र है, इसके बारे में आपको अगले दस मिनट में बताऊंगा। लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि हमारा P2I बैच जो है आठ तारीख से शुरू हो गया है। इंट्रो क्लास थी, दस जुलाई एडमिशन की लास्ट डेट है, शाम छह बजे का बैच है। एजे लाइव कोड लगाना है, सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे में जुड़ जाना है। रोज तीन घंटे की live class, mentorship, daily practice questions, pre और मेंस के, मेंस के क्वेश्चंस का डेली आपको फीडबैक दिया जाएगा, आंसर चेक होगा आपका डेली। इसके अलावा आपको प्री और मेंस की टेस्ट सीरीज, अट्ठारह किताबें आपके घर पे, और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो मेंस की तैयारी के लिए आपको हम दिल्ली बुलाएंगे। आपका रहना, खाना, पढ़ना सब कुछ इसी खर्चे में इंक्लूडेड होगा। तो आज ही आप एजे लाइव कोड लगा के सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में इस, इस कोर्स से जुड़ जाइए, अपनी तैयारी को सही आकार दीजिए। चलिए पहले आपको ये चित्र दिखा देते हैं। तो सबसे पहला चित्र, ये तो उपग्रह का चित्र है, इसको हम बाद में देखेंगे, पहले ये चित्र देखते हैं, इससे आपको एक बेहतर समझ में आएगा। तो ये देखिए, तो भाई एलएसी जो है, जो हमारा एक भारत और चीन का लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो है, उसमें भारत का वर्जन ये है कि हमारी सीमा कहीं यहां पर, ये आपने देखा होगा पैंगोंग लेक है, पैंगोंग सो, पैंगोंग सो वहां की भाषा में लेक को बोलते हैं, झील को बोलते हैं। पैंगोंग झील जो कि बड़ी मशहूर है ladakh की, आप में से कोई अगर ladakh गया हो, मेरे को अवसर नहीं मिला आज तक जाने का, पर आप में से कोई अगर ladakh गया होगा तो बड़ा टूरिस्ट स्पॉट है, लोग वहां जाते हैं, फोटो वोटो खिंचाते हैं। तो पैंगोंग झील बड़ी मशहूर है वहां पर। तो पैंगोंग झील का एक हिस्सा जो है वो डिस्प्यूटेड एरिया है, क्योंकि भारत यह कहता है कि भाई यहां तक हमारा है, यहां तक का हिस्सा यह भारत का है, जबकि चीन यह कहता है कि यह एक्चुअल लाइन ऑफ कंट्रोल है, यह हिस्सा चीन का है। तो इन दोनों दावों के बीच का जो क्षेत्र है यह डिस्प्यूटेड एरिया बन जाता है। यह क्लियर हुआ। और यहां पर ही एक जगह है जिसका नाम है सीरी जाप। ये आप देख रहे हैं यहां पे पीएलए यानी कि पीपल्स लिबरेशन आर्मी यानी कि चीन की सेना ने इस जगह पर कब्जा कर रखा है, डिस्प्यूटेड एरिया है। भारत कहता है कि हमारी सीमा यहां तक होनी चाहिए, चीन कहता है नहीं भाई सीमा यहां तक है, ये हमारा इलाका है। ठीक है, तो भाई अब क्या हुआ, पहले काफी साल तक यहां पर कोई 2020 के पहले दोनों देशों में विवाद था, तो दोनों देशों ने इस जगह को खाली छोड़ा हुआ था कि चलो यार झगड़ा है तो ना तुम यूज करो ना हम यूज करते। भारत इसके पीछे था, चीन इसके पीछे था, यह जगह खाली छोड़ी गई थी। लेकिन 2020 के बाद से जब से सीमा के विवाद शुरू हुए हैं तब से चीन ने इस जगह पे अपने प्रॉपर बंकर बना लिए हैं, तब से चीन ने यहां पर प्रॉपर तरीके से कब्जा कर लिया है। तो इसका एक आपको ये समझ में आ गया ये जगह कहां है। तो भाई ये सीरी जाप नाम की जो जगह है यहां पर ही विवाद हुआ है अभी। और यहां पर हुआ क्या है, एक अमेरिका की कंपनी है ब्लैक स्काई, और इस ब्लैक स्काई कंपनी ने सैटेलाइट से ये कुछ इमेजेस भेजी हैं। या भारत के मानचित्र पर देख सकते हैं, ये वही इमेज है एकदम 31 मई 2024, आप समय देख सकते हैं 5:14 पीएम का, यहां पर यह फोटो लिया गया है। और ये ladakh का जो ये डिस्प्यूटेड एरिया है यहां पर आप देख सकते हैं, ये पैंगोंग लेक के आसपास आप देख सकते हैं आर्म्ड व्हीकल्स की कवर्ड पार्किंग, कि आपके ऐसे वाहन जिनके ऊपर बड़े हथियार तैनात हैं, टैंक टाइप के वाहन, उनको पार्क करने के लिए एक कवर्ड पार्किंग यहां पर चीन ने बनाई है, उसका चित्र आया है। यानी कि आपने यहां पर लंबे चौड़े स्तर पर तैनाती करी है और वहां पर उसके लिए आपने कवर्ड पार्किंग बनाई है कि आगे कभी युद्ध हो तो इसमें कोई समस्या ना आने पाए, कोई इनको देखकर इन पे हमला ना कर दे, इसके लिए आपने कवर्ड पार्किंग बनाई है। इसके अलावा underground fuel and mutation and and munitions bunker, कि जहां पर आप इस प्रकार के अंडरग्राउंड बंकर बनाए हैं, यानी कि चीन भी जो है सुरंगों का एक नेटवर्क बना रहा है, अंडरग्राउंड बंकर बना रहा है, जहां पर आप हथियार स्टोर कर रहे हो, जहां पर आप जो है अपना ईंधन भी स्टोर कर रहे हो और तमाम तरह की व्यवस्था आप जमीन के नीचे कर रहे हो। तो ऐसे आठ, आपको शायद यहां पे क्लियरली दिख नहीं रहा होगा, लेकिन ये चित्र अगर आप देखेंगे तो ऐसे आठ आपको स्लोपिंग रास्ते जमीन के नीचे जाते हुए यहां पर साफ दिखाई देंगे। ये आसपास बड़े भवन आपको दिखाई दे रहे हैं, इन बड़े भवनों के पास नीचे जाने के लिए ये आठ रास्ते आपको दिखाई दे रहे हैं, जिससे यह स्पष्ट होता है कि एक अंडरग्राउंड बंकर भी चीन तैयार इस पूरे क्षेत्र में कर रहा है। ठीक है, तो एक बार इसको समझ लेते हैं। तो इससे स्पष्ट क्या हुआ, इस ये सैटेलाइट की इमेजेस से, ये ब्लैक स्काई नाम की कंपनी है, उनका ये इमेज है, उन्होंने ये चित्र लिया, उनके सैटेलाइट अंतरिक्ष में घूमते रहते हैं, उन्होंने ये चित्र लेकर सार्वजनिक किया। तो स्पष्ट क्या होता है कि आपकी जो पैंगोंग लेक है, जो ये पैंगोंग झील जो है इसके आसपास जो है, इसके आसपास का क्षेत्र जो कि एक विवादास्पद क्षेत्र है, पूरी तरह से इसको चीन का नहीं माना जा सकता। इस झील के आसपास जो है चीन खुदाई कर रहा है, चीन जो है खुदाई कर रहा है और खुदाई करके चीन क्या कर रहा है, बंकर बना रहा है। निश्चित तौर पर चीन जो है कवर्ड पार्किंग बना रहा है और कवर्ड पार्किंग मतलब आप वहां पर क्या खड़े करो, क्या खड़ा करोगे, आप वहां पर इस प्रकार के वाहन खड़े करोगे जिन पर हथियार माउंटेड हैं, जिन पर हथियार लगे हैं। कवर्ड पार्किंग सैन्य जगहों पे उसी के लिए बनती है कि भाई आपके महंगे महंगे उन पे हथियार लगे हुए हैं, आप उन्हें पार्क करोगे कि कभी युद्ध के क्षेत्र में ये फालतू में दुश्मन को आसानी से दिख ना जाए और दुश्मन इन पर आसानी से हमला ना कर दे, इसलिए आप इस प्रकार की कवर्ड पार्किंग बनाते हो। तो ये आप बंकर बना रहे हो, इसमें आप सेना तैनात कर सकते हो, इसमें आप हथियार रखोगे, इसमें आप ईंधन रखोगे। तो इस प्रकार की सुविधा जो है वहां पर जाती हुई लग रही है, क्योंकि अगर केवल मनुष्य के लिए होते तो वहां से वाहन उतारने के लिए स्लोपिंग रास्ते नहीं होते, यानी कि भारी सामान भी इन बंकरों के अंदर रखा जाएगा, ईंधन और हथियार इत्यादि को भी यहां पर जो है स्टोर किया जाएगा। तो यह सीरी जाप नाम की जो जगह है जो मैंने आपको दिखाई, जैसा आपको मैंने बताया, चीन ने यहां पर क्या किया, 2021-22 में बंकर बनाया। 2021-22 में चीन ने अपना यहां आर्मी बेस बनाया, अपना पूरा एक बेस यहां पर खड़ा कर लिया। और आपको मैंने बताया कि 2020 के पहले इस जगह को नो मैंस लैंड घोषित किया हुआ था कि यार यहां पे कोई नहीं रहेगा क्योंकि विवाद है भारत और चीन का। तो 2020 के पहले ये नो मैंस लैंड था और ये पूरा क्षेत्र जो है ये पैंगोंग जो झील है आपकी उसके उत्तर में आता है। ये आपका सीरी जाप जो है ये उसके उत्तर में आता है। तो पहले ये जगह खाली थी और ये माना जाता है कि जो भारत एलएसी का दावा करता है उससे ये 5 किलोमीटर दूर है। तो इतना अंदर आकर चीन इस प्रकार का कंस्ट्रक्शन कर रहा है। ठीक है भाई, तो ये आपको स्पष्ट होता है। तो भाई ये बात क्लियर है कि इस क्षेत्र में चीन अपनी सामरिक बढ़त बढ़ा रहा है, अपनी सामरिक जो पकड़ है वो बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। और यानी कि चीन इस क्षेत्र को, अब आप इतना कंस्ट्रक्शन कर दोगे, इतना कुछ बना दोगे तो निश्चित तौर पे आप खाली करने के मूड में तो नहीं हो। इसमें कोई डाउट नहीं है कि चीन इस क्षेत्र में किसी प्रकार का समझौता करने के मूड में नहीं है। हिंदुस्तान टाइम्स ने भारत में रिपोर्ट छापी है और साथ में यह भी छापा है कि कुछ जो रक्षा विशेषज्ञ हैं वो ये कहते हैं कि भाई आजकल की दुनिया जो है वो ड्रोन्स और सैटेलाइट्स की दुनिया है। अब युद्ध जो है पहले जैसे तो रह नहीं गए कि भाई आप जो है पता करते हो, सर्च के लिए टुकड़ी भेजते हो। आपने देखा होगा पुरानी अगर आप वॉर फिल्में देखें तो जांच पड़ताल के लिए टुकड़ियां भेजी जाती हैं दूसरे देश में ताकि पता चले कि भाई उनके पास कितने युद्ध, कितने हथियार हैं। अब उसकी जरूरत नहीं रहेगी क्योंकि सबके पास सैटेलाइट है, ड्रोन्स है, सब कुछ है। तो ऐसे में अंडरग्राउंड युद्ध जो है ये युद्ध का भविष्य हो सकता है।
कि आप इस बात को समझिए कि अंडरग्राउंड आप कितना काम कर रहे हैं, जमीन के नीचे आप कितनी चीजें कर सकते हैं, आप अपने कितने हथियार, कितने अस्त्र शस्त्र छुपा सकते हैं, कितना युद्ध आप जो है जमीन के नीचे से लड़ सकते हैं, वो आपकी शक्ति का बहुत बड़ा एक बिंदु हो सकता है। और चीन जो है निश्चित तौर पे यह दिखा रहा है कि भारत की सीमा पर वो जमीन के नीचे की जो युद्ध की रणनीति होती है उस पर काम कर रहा है। तो समय आ गया है कि भारत भी इस पर काम करे। इसका मतलब यह नहीं है कि भारत ऐसा काम नहीं कर रहा है। 2023-24 में जैसा कि आप जानते हैं हमारा जो बीआरओ है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है, हमारे यहां सीमा सड़क संगठन, हमारे यहां सीमावर्ती क्षेत्रों में सड़क जो बनाता है वो बीआरओ बनाता है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो 2023-24 की अगर आप बात करें तो इस अकेले संस्थान ने करीब करीब 3611 करोड़ रुपए में 125 प्रोजेक्ट खत्म किए हैं। तो भारत भी जो है ये प्रयास कर रहा है कि हम भी सीमावर्ती क्षेत्रों में जो है अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करें। कई जगहों पे भारत ने भी सुरंगें इत्यादि बनाई बनाई है और बाकी सारी सूचना जो है, काफी सारी सूचना इसमें से सार्वजनिक नहीं भी होती है। तो कुल मिला के भारत भी जो है इस सीमा के क्षेत्र में अपना जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको मजबूत कर रहा है। लेकिन ये दिखाता है कि इन दोनों देशों में, भारत और चीन के बीच में जो एक सीमा को लेकर सामरिक तनाव है, जल्दी उसके खत्म होने का ऐसा कोई आसार नजर आता नहीं है। तो आगे इसमें जो भी होगा, अभी भारत ने इस पर कोई आधिकारिक रिएक्शन दिया नहीं है। जब भारत की ओर से कोई आधिकारिक रिएक्शन आएगा, कोई जानकारी मिलेगी तो आपको मैं सबसे पहले बताऊंगा। लेकिन अभी के लिए इसकी लोकेशन, ये मुद्दा क्या है, इसके बारे में जानकारी होनी आपको आवश्यक है। चलिए, तो अभी के लिए इतना ही। आपको फिर से बता दूं कि भाई P2I बैच शुरू हो चुका है 8 तारीख से, अभी खाली इंट्रो क्लास हुई है, तो आप जो है 10 जुलाई तक इससे जुड़ सकते हैं एजे लाइव कोड लगा के 27999 में। प्री मेंस इंटरव्यू सबकी तैयारी कराएगा पूरी तरह से, बिल्कुल मौका मत छोड़िए, तुरंत इस बैच से जुड़िए और अपनी तैयारी को एकदम बढ़िया शानदार आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।